Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। आप सभी को अक्षय तृतीया की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज अक्षय तृतीया की खुशी में मैं बना रही हूँ moong ki dal ka halwa। और ये इंस्टेंट हलवा बना रही हूँ। मैंने दाल भिगोई नहीं थी, तो यहाँ पे एक कटोरी मूंग की दाल है, ये वाली कटोरी है ना, ये कटोरी मूंग की दाल ली है और इसको मैंने धो लिया है अच्छे से। और यहाँ पे देखिए ये छन्नी में मैंने रख दी है जिससे कि सारा पानी इसका निकल जाए, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर एक कटोरी दाल ली है, ये वाली कटोरी, तो यही कटोरी मैंने घी लिया है, एक कटोरी मैंने चीनी ली है। मैं ये एस्टिमेट बता रही हूँ आपको। तो इस तरीके से मैं हलवा बनाती हूँ। और दो चम्मच के करीब मैंने सूजी ली है, दो चम्मच बेसन लिया है, थोड़े से ड्राई फ्रूट हैं, इसमें बादाम और काजू हैं, इनको मैंने घी में भून लिया है, ठीक है। और ये है मगज, खरबूजे के बीज, इनको भी घी में भून लिया है फ्रेंड्स। तो अब इसको क्या करेंगे हम, कढ़ाई में इसको भूनेंगे दाल को। तो कढ़ाई गर्म हो चुकी है, ठीक है।
तो जी यहाँ पर हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है और इसके अंदर मैंने एक चम्मच के करीब घी डाल दिया था। घी के साथ हम moong ki dal को भूनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, तब तक हमें इसे भूनना है। तो यहाँ पर मैं इंस्टेंट moong ki dal ka halwa बना रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो दाल थी वो भी भुन गई थी और इसने अपना कलर चेंज कर दिया था। तो दाल को अच्छे से भूनना है, उसके बाद इसको मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ हलवे के लिए चाशनी। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया था, उसके अंदर मैंने अंदाजे से तीन कटोरी के करीब पानी डाला है और एक कटोरी मैंने इसके अंदर चीनी डाल दी थी। और थोड़ा सा मैं इसके अंदर इलायची पाउडर डालूंगी, थोड़ा सा केसर डाल दूंगी। इलायची से बहुत ही अच्छी खुशबू हो जाती है और डाइजेशन के लिए अच्छी होती है और केसर से बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है। तो इसको अब हम गैस पे रख देंगे, मंदी आंच पे रखेंगे जिससे कि चीनी धीरे धीरे घुल जाए और चाशनी बनके तैयार हो जाए। तो यहाँ पर देखिए दाल ठंडी हो चुकी थी और एकदम क्रिस्पी हो गई थी। अब हम इसको एक मिक्सी के जग के अंदर डाल देंगे और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक पाउडर बन गया था, लेकिन ये थोड़ा सा दरदरा था। मैं इसको थोड़ा सा और पीसूंगी और बारीक पाउडर बना के तैयार कर दूंगी। तो यहाँ पे देखिए हमारी moong ki dal का बारीक पाउडर हलवे के लिए बन के तैयार है। आप लोग चाहें तो बिना घी के इसको भूनें और ऐसा पाउडर बना के आप एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं इसको, और जब जी चाहे हलवा बना करके खा सकते हैं। तो देखिए फिर से मैंने कढ़ाई गैस पे रख दी थी, उसमें मैंने एक कटोरी घी डाल दिया था। और ये घी थोड़ा सा गर्म करना है, बस इसको ज़्यादा गर्म नहीं करना जिससे कि घी बस मेल्ट हो जाए, इतना गर्म करना है। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच इसमें सूजी डाल दी थी। अब सूजी को हम अच्छे से भूनेंगे। सूजी को बस इतना ही भूनना है कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो यहाँ पर देखिए सूजी हमारी भुन चुकी थी और इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया था और अच्छी सी खुशबू आने लगी थी। तो इसके अंदर मैंने अपना जो बेसन था वो डाल दिया था। बेसन को भी हमें अच्छे से भूनना है और इस समय हमें जो फ्लेम है उसको मंदा ही रखना है, क्योंकि ये मंदी आंच पे ही बनता है। अगर आप गैस तेज कर देंगे तो इसको ये जल जाएगा, तो इसको मंदी आंच पे ही भूनना है। तो बेसन ने भी अपना कलर चेंज कर लिया था और बेसन भी भुन गया था, उसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी थी। तो इस स्टेज पे हमें जो मूंग की दाल का हमने पाउडर बना के तैयार किया है, धीरे-धीरे हम इसको घी के अंदर डालेंगे और मिलाते जाएंगे, नहीं तो लम्स बन जाएंगे। तो यहाँ पर मैं डालती जा रही थी और चमचे से मैं इसको मिक्स करती जा रही थी। तो अगर हो सके तो एक हाथ से डालते जाएं और एक हाथ से मिलाते जाएं, नहीं तो अगर दो लोग हैं किचन में तो एक डालता जाए और एक मिलाता जाए। इसको अच्छे से अच्छे से मिक्स करना है, खूब अच्छे से मिलाते जाएंगे और चलाते जाएंगे। इसको जो मूंग, मूंग की दाल का जो पाउडर है इसको घी के अंदर ऐसे ही नहीं छोड़ देना, इसको लगातार चलाते रहना है, तभी आपका जो अच्छा हलवा है मूंग की दाल का वो बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे देखिए दाल ने थोड़ा सा घी छोड़ दिया था, अच्छे से मिक्स हो गई थी ये घी के अंदर और बहुत ही अच्छे से इसको मैंने मिक्स कर दिया था। और अब इस समय देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है, तो दाल हमारी भुन चुकी थी। अब इसके अंदर हम डालेंगे जो चाशनी का पानी हमने बना के तैयार किया था, अब इसके अंदर वो डाल देंगे। इसको डालने के बाद भी इसको अच्छे से चलाएंगे। अभी मैंने आधा पानी डाला है इसके अंदर, आधा और डालूंगी। अब और डाल दिया था मैंने इसके अंदर और इसको अच्छे से चला देंगे और इसको चलाते जाना है, नहीं तो इसके अंदर लम्स बन जाएंगे। पानी डलने के बाद में इसको अच्छे से चलाना है चमचे से। तो यहाँ पर मैं चलाती जाऊँगी जब तक कि ये बिल्कुल इकसार ना हो जाए, बिल्कुल प्लेन ना हो जाए हलवा। तो यहाँ पर देखिए प्लेन हो गया था और इसको बड़ा केयरफुली करना है क्योंकि इसमें से छींटे निकलते हैं तो कई बार वो हाथ पे लग जाते हैं और हाथ जलने का खतरा रहता है। तो यहाँ पर देखिए हलवा बन के तैयार हो चुका था और कढ़ाई छोड़ने लगा था। इस समय हमने, मैंने गैस बंद कर दी थी क्योंकि हमारा जो हलवा था वो बन के तैयार हो चुका था, बहुत ही टेस्टी बना था। आप थोड़ा और गाढ़ा करना चाहते हैं तो थोड़ी देर गैस और जला के रखिए। यहाँ पर मैंने हलवे को गार्निश कर दिया था ड्राई फ्रूट्स के साथ में और बहुत ही टेस्टी हलवा बन के तैयार हुआ था। यकीन मानिए एक बार ट्राई कीजिए, बिल्कुल हलवाई जैसी ये रेसिपी बन के तैयार होती है। तो सबसे पहले मैंने इसका भोग लगाया था हलवे का भगवान जी को अपने मंदिर में और उसके बाद सबको मैंने खाने के लिए दिया था। तो कभी आपने अगर दाल नहीं भिगोई है तो आप इस तरीके से ये हलवा बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है।
तो जी चलिए आज अक्षय तृतीया की थाली लगा लेते हैं। अक्षय तृतीया पर मैंने बनाया है moong dal halwa, साथ में है ये मिक्स वेज और पराठे। तो जी ये है आज की हमारी अक्षय तृतीया की थाली। तो जी बताइएगा आप लोगों को आज की हमारी ये स्पेशल थाली कैसी लगी।
तो जी आज है संडे और आज है मदर्स डे। आप सभी को हैप्पी मदर्स डे। तो वैसे तो कोई एक दिन माँ का नहीं होता, बल्कि हर दिन माँ के होते हैं। तो बच्चे यही बात कर रहे थे मुझसे। और यहाँ पर बड़े वाला बेटा मेरे लिए गुलाब लेके आया था और इन्होंने कुछ प्लान कर रखा था सरप्राइज़ मेरे लिए। तो इन्होंने कह दिया था मम्मी कल सुबह बिल्कुल तैयार हो जाना। तो यहाँ पे छोटे वाले बेटे ने कैब बुक कर दी थी। गर्मी बहुत ज़्यादा थी इसलिए एक बॉटल पानी भी घर से ही ले लिया था। तो यहाँ पर देखिए चल दी थी मैं इनके साथ में और पहुँच गए थे हम एक रेस्टोरेंट में दिल्ली में ही। तो यहाँ काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट था ये। तो बच्चे बोले डेली खाना बनाती हो आप घर पे हमारे लिए, तो आज आपके लिए कुछ सरप्राइज़ है, आप को जो अच्छा लगता है आप अपने लिए वो मंगा लो। तो मैंने कहा नहीं, जो तुम्हें अच्छा लगता है ना वो मंगाओ तुम आज, आज मैं तुम्हारी पसंद का खाऊंगी, अपनी पसंद का नहीं खाऊंगी। तो जी फिर बच्चों ने ऑर्डर दे दिया था और आज का दिन बहुत ही अच्छा था। मैं अपने बच्चों के साथ थी, हम एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर रहे थे। फिर भी कमी थी, कमी ये थी कि मेरे हस्बैंड साथ में नहीं थे, उनकी ड्यूटी थी, क्योंकि इलेक्शन तक उनको कोई छुट्टी नहीं है, ड्यूटी है उनकी, तो इसीलिए उनकी कमी बहुत ज़्यादा हम तीनों को यहाँ पर खल रही थी। और हम बार-बार उनको कॉल कर रहे थे, बातें कर रहे थे, वीडियो कॉल करी हमने उनको। तो यहाँ पर देखिए हमने मंगाया था, दो तो हमने मंगाए थे स्ट्रॉबेरी शेक और एक मंगाई थी हमने कोल्ड कॉफ़ी। तो एक स्ट्रॉबेरी शेक मैंने अपने लिए मंगाया था, एक बेटे का था, छोटे वाले का, और बड़े वाले बेटे ने मंगाई थी अपने लिए कोल्ड कॉफ़ी। तो हमने एक दूसरे का जो शेक था वो टेस्ट किया और यहाँ पर मैं उसके साथ मजाक कर रही थी कुछ। और यहाँ पे देखिए पिज़्ज़ा आ गया था, तो एक मंगाया था हमने पिज़्ज़ा। तो जी चलिए खाना शुरू करते हैं। तो काफ़ी टेस्टी था पिज़्ज़ा। और आप सभी को मदर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी तरफ से, हर माँ को मदर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जैसा कि मैंने कहा कि माँ का कोई एक दिन नहीं होता, माँ के तो हर दिन होते हैं, सारे दिन ही माँ के होते हैं, माँ के बिना कोई दिन नहीं होता बल्कि। तो, तो मैं अपनी वीडियो में बोलना चाहूँगी अपनी मम्मी को, हैप्पी मदर्स डे मम्मी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप इस दुनिया में मुझे लेके आई, ये दुनिया दिखाई आपने मुझे, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और अपनी सासू माँ को भी बोलना चाहूँगी कि हैप्पी मदर्स डे मम्मी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो इतने अच्छे हस्बैंड मेरी लाइफ में आए, मेरे लाइफ पार्टनर बने, तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। दिन केवल माँ का नहीं है, पापा का भी है, क्योंकि इसमें पापा का भी बहुत बड़ा योगदान होता है अपने बच्चों को पालने में और अच्छे उनको पढ़ाई लिखाई करवाने में, तो पिताजी का भी बहुत बड़ा योगदान होता है। तो सभी पेरेंट्स को हाथ जोड़ के शुक्रिया आज के दिन, क्या हर दिन के लिए शुक्रिया। तो जी दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा जो खाना है वो आ चुका था। तो एक था यहाँ पर मोमोज़ प्लेटर मंगाया था बच्चों ने, और एक डिश भूटानी डिश मंगाई थी, प्योर वेजिटेरियन थी ये डिश।
तो ये थी, क्योंकि हम लोग वेजिटेरियन ही हैं, तो ये डिश थी एमा डाटशी नाम है कुछ इस डिश का, तो काफ़ी टेस्टी थी। पहली बार मैंने खाई ये डिश, क्योंकि बच्चों को तो पता है इन सब चीज़ों का, तो मुझे तो पता ही नहीं था कि ये भी कोई डिश होती है, बट पहली बार खाई तो अच्छी लगी। और मोमोज़ जो प्लेटर थे वो बच्चों ने खाए थे, मैंने पिज़्ज़ा खाया था खाली और वो डिश खाई थी, तो काफ़ी अच्छी लगी। बस हस्बैंड की कमी ज़रूर महसूस हो रही थी यहाँ पर कि वो साथ में नहीं थे, आज वो ड्यूटी पे थे। चलो कोई बात नहीं, ड्यूटी भी बहुत ज़िंदगी का अहम हिस्सा है, वो भी बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट टाइम उनके साथ नज़र आएंगे। तो चलिए इस व्लॉग का मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब करें।